वाहे गुरू जी का खल सा वाहे गुरू जी की फते तुसी वेख रहे हो कथा गुरूबानी विजार संगजी एकवर राजा रोज सिवेरे सेर करनाशते जानदा रस्ते वीच एकवपारिडա कर सी एक दिन राजा वजीर नो कहन लगा कि सहर करद्यां इस करकर के बहुत वड़ा पिंदा है एक कारट वा देओ वजीर हरांसी के इना चिर हो गया राजा सहर करना रहा है अज की हो गया वजीर ने एह गल सुन के टाल देता वजीर उस कारवी चिरेंडे वपारी को गया ते कहन लगा सच दस के तूंक दे राजे बारे बुरा तानी चितवाया वपारी ने दस्वस्या के कुछ महीने पहला राजे दी तबियत बहुत खराब सी मैं बहुत सारी चंदन दी लकड़ी यह सोच के ख्रीद ले के जदो राजा इस दुनिया तो जाएगा ता इस चंदन मेंगे मुलतों वेच के चुक्खा मनाफ़ा कमावाँगा पर राब भदी करनी राजा ठीक हो गया मेरा पैसा फस गया मैं राब बग्गे रोज अरदास करता हां के राजा इस दुनिया तो जल्दी चला जावे वजीर कैन लगा तेरा राजे प्रती बुरा चितवान करके राजे दे मन विच्वी तेरे प्रती बुरा आगया है तेहुन उसने तेरा कार टान दा हुकम दिता है वजीर ने कहा के मैं कुछ चंदन दी लकडी ख्रीद ली दा हां तेहुन तू हर रोज प्रमात्मा के राजे दी चड़ दी कला वस्ते अरदास करया कर कुछ दिन वजीर दे टल दे रहन ते एक दिन राजा वजीर नो कहन लगा के जे अजे प्रबंद नहीं होया ता रेन दे की किसे दा हसदा वसदा कर उजाड़ना है मैं ता सेर ही करनी हुन दी है फिर की होया थोड़ा वद तुरना पै गया सो संगजी सनु किसे बारे माड़ा नी सोचना चाईदा किसे दा बुरा नी सोचना चाईदा असी जेकर किसे दा बुरा सोच दे हाँ वो साढ़े अगे ही यहूंदा है साढ़े कर्माते ही असर पाँदा है सो संगर जी जेकर असी सुखी रैना चाउंदे हाँ तब सानू सब्दी चड़ी कला दी अरदास करनी चाहिदी है जो एक सच्चे सेखदा प्रमात्वा मलो हुकम है गुर्गोबीन सिंग जी ने एही कहा है कि सब दापला मंगना है नानक नाम चरदी कला तेरे पाने सरबाद दापला वाहि गुरुजी का खालसा वाहि गुरुजी की फते